हेलो दोस्तों, Intelecto डॉट इन के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है और मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और लगातार अपनी तैयारी को बहुत ही अच्छी तरीके से कर रहे होंगे। तो जैसा कि आपको पता है कि अक्टूबर में आपका है UPPCS और फिर दिसंबर में आपका RO/ARO और 2025 के स्टार्टिंग में आपको बीईओ की प्रारंभिक परीक्षा भी देखने को मिल सकती है। तो इन तीनों परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए Intelecto के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म के माध्यम से मैं आप सभी के समक्ष जीएस की एक सीरीज को स्टार्ट कर रहा हूं, जिसके अंतर्गत हम लोग जीएस के उन सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर चर्चा करेंगे जहां से कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग अपने विभिन्न परीक्षाओं जैसे कि UPPCS प्रारंभिक परीक्षा, RO/ARO और बीईओ में प्रश्न पूछता है। और हमेशा से आयोग का एक ट्रेंड रहा है कि उसके कुछ एक निश्चित क्षेत्र होते हैं, वहां से वो प्रश्न जरूर पूछता है। प्रश्न भले ही टफ हो जाए लेकिन क्षेत्र हमेशा सिमिलर रहते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कि आज पहला जो टॉपिक जैसे कि मैं आपके सामने लेके आया हूं कि विश्व के सभी प्रमुख पर्यावरण संगठन, तो Environment के अंतर्गत यहां से प्रश्न जरूर देखने को मिलता है। ठीक है, ऐसे ही जो पर्यावरण से संबंधित प्रमुख समझौते हैं वहां से प्रश्न जरूर पूछा जाता है। ठीक है, जो भी ग्रीन हाउस गैसेस हैं वहां से प्रश्न खूब पूछे जाते हैं। ठीक है, अदर सब्जेक्ट की बात करें, अगर हम लोग हिस्ट्री में चलें तो जो भी पाषाणकालीन स्थल हैं हमेशा से वहां प्रश्न बनता है। जो भी हड़प्पाकालीन स्थल हैं हमेशा से प्रश्न बनता है। ठीक है, जैसे कि 16 महाजनपद हैं उनको लेके बहुत बार प्रश्न बनता है। ठीक है, या फिर बात कर लें और टॉपिक की आधुनिक इतिहास में जैसे कि हम लोग देखें तो जितने भी जन आंदोलन हुए थे वहां से क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। तो ऐसे ही करके जीएस के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं उनको इस सीरीज में हम लोग कवर करेंगे। और मेरा उद्देश्य ये रहेगा कि प्रत्येक वीडियो में हम लोग इतनी अच्छी तरीके से चीज़ों को कवर करें कि प्रत्येक वीडियो से आपको एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिले। ठीक है, तो आप लोग लगातार अब इस सीरीज से जुड़ जाइए। आज इसकी पहली क्लास है और आगे हम लोग उन सभी टॉपिक्स को कवर कर लेंगे जहां से कि प्रश्न उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग पूछता है। देखिए, एक बढ़िया स्ट्रेटजी ही आपको परीक्षा में पास करा सकती है। बहुत बार क्या होता है कि जब आप लोगों के पास अनुभव नहीं होता है या फिर आप किसी गलत मेंटर के साथ अपनी तैयारी कर रहे होते हैं तो हमेशा आपको कुछ इस तरीके के सजेशन मिलते हैं कि जब भी आप पूछेंगे कि मान के चलिए भूगोल के लिए क्या पढ़ लें, तो कोई आपको तुरंत सजेस्ट कर देगा कि आप माजिद हुसैन पढ़ लीजिए, खुल्लर पढ़ लीजिए। लेकिन ये बात मैं दावे के साथ और गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि जब तक या तो आप अपने नोट्स नहीं बनाएंगे, ठीक है, एग्जाम ओरिएंटेड, या फिर आप किसी अन्य अनुभवी के नोट्स नहीं पढ़ेंगे, आप प्रारंभिक परीक्षा नहीं निकाल पाएंगे माजिद हुसैन की मदद से, क्योंकि उसमें इतना चीज़ों को कॉम्प्लेक्स करके हाई फाई दिया है। एक एक चैप्टर तीस तीस चालीस चालीस पेज में है, नौ सौ हजार पेज की किताब है, आप कैसे उसमें से ऐसी चीज़ों को निकाल पाएंगे कि जहां से दस क्वेश्चन आयोग पूछता है। तो इसीलिए जरूरी है कि आप एक बेहतर स्ट्रेटजी बनाएं और इस सीरीज में मेरे साथ जुड़े रहें ताकि आप उन क्षेत्रों पर ज़्यादा फोकस कर पाएं जहां से कि प्रश्न आना श्योर है। और ऐसा नहीं है कि हम लोग सिर्फ यहाँ पर कुछ दस बारह टॉपिक कवर करेंगे, हम लोग यहाँ पर कम से कम दिसंबर तक लगभग अस्सी से नब्बे टॉपिक्स पर चर्चा करेंगे और मेरी पूरी उम्मीद है कि जीएस के आपको साठ से सत्तर, अस्सी नब्बे वीडियो होंगी और साठ से सत्तर क्वेश्चन आप बहुत इजीली यहां से देखेंगे। तो लगातार जुड़े रहें, अपने अन्य साथियों को भी जोड़ें और एक बेहतर स्ट्रेटजी के साथ अपनी तैयारी करें। बिल्कुल वो ना बने कि एक किताब खोली और उसको पहले पेज से पढ़ना स्टार्ट किया और अंत तक पढ़ गए, बाद में क्वेश्चन पूछा गया तब आपका मुंह खुला रह गया कि अब ये कहाँ से क्या पूछ लिया गया। तो बेहतर स्ट्रेटजी के साथ तैयारी करें, तभी आपको इन परीक्षाओं में सफलता हासिल होगी। तो इस सीरीज के अंतर्गत पहली जो क्लास है वो है विश्व के प्रमुख पर्यावरण संगठन। ठीक है, तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जब भी आप किसी संगठन के बारे में बात करते हैं तो उसके संदर्भ में पूछा क्या क्या जा सकता है ये भी तो पता होना चाहिए ना। तो जब कोई भी संगठन सामने आता है तो सबसे पहले बात होती है उसकी स्थापना की कि कब हुई, उसका मुख्यालय कहाँ पर है, उसका कार्य क्या है और उसके संदर्भ में अन्य तथ्य जो कि विभिन्न परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो इस आधार पर हम किसी भी संगठन की चर्चा करेंगे और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको इन्हीं में से क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। अभी तक तो जो ट्रेंड रहा है वो इन्हीं में से क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, जिसे कि आप शॉर्ट में यूएनईपी भी कहते हैं, United Nation Environment Programme. Full form भी याद कर लीजिए, क्योंकि बहुत बार सीधा सीधा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि यूएनईपी का पूर्ण रूप क्या है। तो यूनाइटेड नेशन environment प्रोग्राम, हिंदी में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम। अब यूएनईपी की स्थापना की बात करें तो इसे 1972 के स्टॉकहोम सम्मेलन में आरंभ किया गया था। ठीक है, कब आरंभ किया गया था? 1972 में, और जो स्टॉकहोम सम्मेलन हुआ था उसमें। ठीक है, तो ये बात हो गई स्थापना की। मुख्यालय की बात करें तो जो यूएनईपी का मुख्यालय है वो नैरोबी में है। ठीक है, पचासों बार ये क्वेश्चन विभिन्न परीक्षाओं में पूछा जा चुका है कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय कहाँ है, तो ये है नैरोबी में। और आपको पता होना चाहिए कि जो नैरोबी है वो कीनिया की राजधानी है और कीनिया अफ्रीकी देशों में एक है। ठीक है, उसके बाद अगर हम लोग यूएनईपी के कार्य की बात करें तो इसका कार्य क्या है, तो जाहिर सी बात है पर्यावरण से संबंधित कोई कार्य होगा, और पर्यावरण से संबंधित कैसा कार्य, यानी कि इसका संरक्षण वगैरह। तो पर्यावरण को प्रभावित करने वाले सभी मामलों में अंतरराष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा देना यूएनईपी का कार्य है। बाद बाकी इसके संदर्भ में अन्य फैक्ट अगर हम देखें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि यूएनईपी की पहल पर ही 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस घोषित किया गया था। बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है, तो आपको पता होना चाहिए कि यूएनईपी की पहल पर 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस घोषित किया गया था। बाद बाकी UPPCS बहुत बार पूछ चुका है कि ग्लोबल 500 पुरस्कार किस संस्था के द्वारा दिया जाता है, तो ग्लोबल 500 पुरस्कार भी यूएनईपी के द्वारा दिया जाता है। बाद बाकी यूएनईपी के द्वारा एक प्रमुख रिपोर्ट भी जारी की जाती है जिसे कि वैश्विक पर्यावरण आउटलुक कहते हैं। बहुत बार पूछा जा चुका है environment के प्रश्नों के अंतर्गत कि वैश्विक पर्यावरण आउटलुक किसके द्वारा जारी किया जाता है, तो ये किया जाता है यूएनईपी के द्वारा। तो ये हो गया यूएनईपी के बारे में। ठीक है, इसी तरीके से हम अन्य संगठनों पर भी चर्चा कर लेते हैं। अब अगला जो है वो है आपके सामने International Union for Conservation of Nature, जिसे कि आप शॉर्ट में IUCN के नाम से जानते हैं। तो IUCN का पूर्ण रूप क्या हो गया? International Union for Conservation of Nature. ठीक है, इसकी स्थापना की बात करें तो इसे 1948 में स्थापित किया गया था। और कब? अक्टूबर। तो अक्टूबर 1948 में IUCN को स्थापित किया गया था। मुख्यालय की बात करें, बहुत बार पूछा जा चुका है, तो इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के ग्लैंड में स्थित है। ठीक है, अब इसका कार्य देखते हैं तो इसका कार्य बहुत ही महत्वपूर्ण है और यहां से जमकर प्रश्न पूछे जाते हैं। क्यों, अभी मैं बताऊंगा। देखो, जो IUCN का कार्य है वो है कि हर चौथे वर्ष पृथ्वी पर उपस्थित उन सभी प्रजातियों की सूची प्रकाशित करना जो संकट में है। ठीक है, जो आप लगातार रेड डाटा बुक के बारे में सुनते होंगे या फिर बहुत बार आंकड़े होते हैं कि फलां जो पशु है या फिर पक्षी है वो विलुप्ति की कगार पर है या विलुप्त हो गया है, तो इन सारी चीजों के बारे में जो आंकड़े जारी करता है या फिर इन मामलों की देखरेख जो करता है वो आपका है IUCN। ठीक है, तो हर चौथे वर्ष, ये भी ध्यान रखना कि हर चौथे वर्ष IUCN पृथ्वी पर उपस्थित उन सभी प्रजातियों की सूची जारी करता है जो कि खतरे में हैं। अब इस सूची को एक नाम दिया गया है, नाम क्या है? IUCN red list of threatened species. ठीक है, नाम क्या है? IUCN red list of threatened species, जिसे कि शॉर्ट में आप रेड डाटा बुक के नाम से भी जानते हैं। तो ये भी खूब क्वेश्चन पूछा जाता है कि रेड डाटा बुक किसके द्वारा जारी की जाती है, तो ये IUCN के द्वारा जारी की जाती है। रेड डाटा बुक किससे संबंधित है, तो रेड डाटा बुक जो पृथ्वी पर संकटापन्न प्रजाति हैं या फिर जो विलुप्ति की कगार पर हैं, उनका जो लेखा जोखा होता है वो रेड डाटा बुक में होता है। अब देखो, रेड डाटा बुक के बारे में भी थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं, क्योंकि यहां से UPPCS प्रश्न पूछ चुका है, इसको थोड़ा डिटेल में। बाद बाकी वनडे एग्जाम में तो यहीं पे मामला खत्म हो जाता है, लेकिन जब आप UPPCS के लेवल पर पहुंचेंगे तो जो रेड डाटा बुक है उसमें तीन तरीके के पेज होते हैं। कितने प्रकार के पेज होते हैं? तीन तरीके के पेज होते हैं। ठीक है, एक होता है हरा पेज, दूसरा होता है गुलाबी पेज और तीसरा होता है लाल पेज। अब रेड डाटा बुक के हरे पेज में उन प्रजातियों को शामिल किया जाता है जिन पर कोई खतरा नहीं है। ठीक है, हरे पेज में उन प्रजातियों को शामिल किया जाता है जिन पर की कोई खतरा नहीं है। गुलाबी पेज में उन प्रजातियों के बारे में आंकड़े होते हैं जिनके ऊपर खतरा है। ठीक है, और लाल पेज में उन प्रजातियों के बारे में उन प्रजातियों के बारे में आंकड़े होते हैं जो कि समाप्त हो चुके हैं। ठीक है, तो red data book red data book में तीन प्रकार के पेज होते हैं, हरा, गुलाबी और लाल। हरा में वो प्रजातियां जिनके ऊपर कोई खतरा नहीं है, गुलाबी वो प्रजातियां जिनके ऊपर खतरा है, और लाल वो प्रजातियां जो कि समाप्त हो चुकी हैं, यानी कि विलुप्त हो चुकी हैं। अब एक चीज और प्रश्न में बार-बार पूछी जाती है कि कैसे माना जाता है, यानी कि क्या वो समय अंतराल होता है कि एक प्रजाति को विलुप्त मान लिया जाता है, यानी कि एक प्रजाति अगर किसी स्थान पर 50 वर्षों तक ना देखी जाए तो उसे विलुप्त मान लिया जाता है। तो ये क्वेश्चन खूब पूछा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है, एक प्रजाति विलुप्त मानी जाती है अगर वह अपने प्राकृतिक आवास में पिछले 50 वर्षों से ना देखी गई हो, तो 50 का आंकड़ा ध्यान रखना। उसके बाद आईयूसीएन के संदर्भ में अन्य तथ्यों की बात करें तो आपको पता होना चाहिए यह विश्व का सबसे पुराना और सबसे बड़ा वैश्विक पर्यावरण नेटवर्क है। ठीक है, तो आईयूसीएन विश्व का सबसे पुराना और सबसे बड़ा वैश्विक पर्यावरण नेटवर्क है। आईयूसीएन संयुक्त राष्ट्र का अंग नहीं है। ये क्वेश्चन हाल फिलहाल में ही किसी परीक्षा में पूछा गया और कथन में लिख दिया गया कि आईयूसीएन संयुक्त राष्ट्र का अंग है, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि जो आईयूसीएन है वो संयुक्त राष्ट्र का अंग नहीं है, बल्कि आईयूसीएन को संयुक्त राष्ट्र महासभा में पर्यवेक्षक का आधिकारिक दर्जा प्राप्त है। ठीक है, तो आईयूसीएन संयुक्त राष्ट्र का अंग नहीं है, लेकिन ये संयुक्त राष्ट्र महासभा जो होती है उसमें इसको पर्यवेक्षक का आधिकारिक दर्जा दिया गया है। तो ये बात हो गई आईयूसीएन की।
उसके बाद अगला देखो है ग्रीन पीस इंटरनेशनल। तो ग्रीन पीस इंटरनेशनल की अगर हम लोग बात करें तो इसे सत्रह सौ सॉरी उन्नीस सौ इकहत्तर में स्थापित किया गया था। और एक चीज इसके बारे में आप लोग जान लीजिए कि पहले ये कोई संगठन नहीं था, बल्कि ये पर्यावरण के प्रति चेतना को स्थापित करने हेतु एक आंदोलन था जो कि 1971 में कनाडा के वैंकूवर में प्रारंभ हुआ था। ठीक है, और यही आंदोलन बाद में एक संस्था की शक्ल में स्थापित हो गया और 1976 में इस आंदोलन ने एक संस्था के तौर पर कार्य करना प्रारंभ कर दिया। ठीक है, तो स्थापना इसकी 1971 ही मानी जाएगी। बाद बाकी आपको पता होना चाहिए कि 1971 में ग्रीन पीस एक पर्यावरण आंदोलन के रूप में कनाडा के वैंकूवर में स्टार्ट हुआ था और फिर ये आंदोलन इतना बढ़ गया कि इसने एक संस्था का रूप ले लिया और 1976 के आसपास ग्रीन पीस ने एक स्वतंत्र गैर सरकारी संगठन के रूप में कार्य करना प्रारंभ कर दिया। अब ग्रीन पीस इंटरनेशनल के मुख्यालय की बात करें तो ये नीदरलैंड के एम्स्टर्डम में स्थित है। ठीक है, इसका कार्य क्या है? तो ग्रीन पीस इंटरनेशनल का जो कार्य है वो है पर्यावरण का संरक्षण और संवर्धन। ठीक है, ये इसका प्रमुख कार्य है। बाद बाकी एक फैक्ट इसके बारे में याद रख लेना कि ये एक गैर सरकारी संगठन है। गैर सरकारी संगठन का मतलब होता है ये संगठन किसी भी देश की सरकार के अधीन नहीं है। ठीक है, तो ग्रीन पीस इंटरनेशनल जो है वो एक गैर सरकारी संगठन है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं विश्व मौसम विज्ञान संगठन की। ठीक है, इसके बारे में भी खूब पूछा जाता है। तो विश्व मौसम विज्ञान संगठन जो है उसे 23 मार्च 1950 को स्थापित किया गया था और इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ है? वो जेनेवा में है। बात बाकी एक चीज आप लोग ध्यान रखिए कि इन पर्यावरण संगठन के ज्यादातर, ज्यादातर संगठनों के जो मुख्यालय हैं वो स्विट्जरलैंड में स्थित हैं और जेनेवा में तो काफी हैं। तो आप लोग जो भी मुख्यालय जेनेवा में स्थित है उनकी एक अलग से लिस्ट बनाकर उनको तैयार कर लीजिए ताकि कंफ्यूजन की कोई गुंजाइश ना रहे।
तो मुख्यालय इसका जेनेवा में हो गया। अब विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अगर हम लोग कार्य की बात करें तो इसका कार्य है कि जो पृथ्वी का वायुमंडल है उसकी दशा और उसके व्यवहार का अध्ययन करना। तो ये विश्व मौसम विज्ञान संगठन का प्रमुख कार्य है। अन्य तथ्यों की बात करें तो आपको पता होना चाहिए कि जो विश्व मौसम विज्ञान संगठन है वो संयुक्त राष्ट्र की एक एजेंसी है और वर्तमान में एक सौ बानवे देश विश्व मौसम विज्ञान संगठन के सदस्य हैं। बाद बाकी भारत भी इसका एक सदस्य है, ठीक है। तो क्वेश्चन कैसे भी बन सकता है, कथन में बन जाए तब भी यही चीजें कैसे भी ना कैसे पूछी जाएंगी, और वन लाइनर बनता है तब भी कुछ क्वेश्चन इसी में से आपको देखने को मिल जाएगा। अगला है वेटलैंड्स इंटरनेशनल। तो वेटलैंड्स इंटरनेशनल की बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवन में international waterfowl and wetland research bureau के रूप में की गई थी, लेकिन उन्नीस सौ छियानवे में इसे वेटलैंड इंटरनेशनल के नाम से जाने जाना लगा, ठीक है। तो उन्नीस सौ चौवन में स्थापना हुई थी किस नाम से? International waterfowl and wetland research bureau, और उन्नीस सौ छियानवे में इसे वेटलैंड्स इंटरनेशनल कहा जाने लगा। वेटलैंड्स इंटरनेशनल के मुख्यालय की बात करें तो ये वैगनिंगन नीदरलैंड में स्थित है, ठीक है। कार्य की बात करें तो जैसा कि यहाँ पर वेटलैंड्स है तो यानी कि ये आर्द्र भूमियों से संबंधित होगा, तो आर्द्र भूमियों के संरक्षण हेतु कार्य करना ही वेटलैंड्स इंटरनेशनल का प्रमुख उद्देश्य है, ठीक है। बाद बाकी आपको पता होना चाहिए कि जो वेटलैंड इंटरनेशनल है वो गैर सरकारी है और गैर लाभकारी संगठन भी है, ठीक है। उसके बाद देखो जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल, ठीक है, जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल, तो इसकी जो स्थापना है वो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी कि यूएनईपी और विश्व मौसम विज्ञान संगठन के द्वारा उन्नीस सौ अट्ठासी में की गई थी। तो जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी जो पैनल है उसकी स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ अट्ठासी में। और किन दो संस्थाओं ने की थी? तो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम और विश्व मौसम विज्ञान संगठन ने।
जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल के मुख्यालय की बात करें तो ये कहाँ पर है? ये जिनेवा में है। इसके कार्यों की बात करें तो जलवायु परिवर्तन से संबंधित विज्ञान का आकलन करना व संभावित जोखिमों हेतु समाधान देना। तो जो भी पर्यावरण को नुकसान पहुंचने वाला है जलवायु परिवर्तन से, उनके विज्ञानों का ये आकलन करता है और जो भी जोखिम है, संभावित जोखिम है, उनके बारे में ये समाधान देता है। और जो भी ये समाधान देता है उसके लिए जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क आयोजित किया जाता है और इसी पर इसके द्वारा दिए जाने वाले समाधानों पर परिचर्चा होती है। तो संयुक्त, सॉरी, जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क, इसको UNFCCC के नाम ए, UNF और ट्रिपल सी के नाम से इसको शॉर्ट में जाना जाता है। बात बाकी आपको ध्यान रखना है कि प्रत्येक सात वर्षों में आईपीसीसी, आईपीसीसी का मतलब यही हो गया जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल। तो प्रत्येक सात वर्षों में आईपीसीसी पृथ्वी की जलवायु की स्थिति पर मूल्यांकन रिपोर्ट भी तैयार करता है। कितने? प्रत्येक सात वर्षों में। बात बाकी आईपीसीसी के सदस्यों की बात करें तो वर्तमान में इनकी संख्या है एक सौ छियानवे, ठीक है। उसके बाद देखो साइट्स, साइट्स की बात करें अगर हम लोग तो इसका जो पूर्ण रूप है वो है convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora. इसी को शॉर्ट में साइट्स कहते हैं, सी I T E S, ठीक है। तो साइट्स की बात करें, इसे जुलाई 1975 में लागू किया गया था, ठीक है। तो ये एक कन्वेंशन था, यानी कि एक समझौता था, बाद में ये एक संगठन की तरीके से स्थापित हुआ। तो ये लागू कब हुआ था साइट्स कन्वेंशन? वो हुआ था जुलाई 1975 में। मुख्यालय इसका जेनेवा में है और मुख्यालय के बारे में एक तथ्य ये है कि जो साइट्स का मुख्यालय है उसे संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी कि यूएनईपी के द्वारा प्रशासित किया जाता है। तो साइट्स का मुख्यालय जेनेवा में है और इसे संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के द्वारा प्रशासित किया जाता है। साइट्स का काम क्या है? तो इसका उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि वन्य जीवों एवं वनस्पतियों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के कारण उनका अस्तित्व पर संकट ना हो। क्या काम है इसका? कि यह सुनिश्चित करना कि वन्य जीवों और वनस्पतियों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के कारण उनके अस्तित्व पर संकट ना हो। इस बात की ये जो है इस बात की यह जानकारी सुनिश्चित करता है। बाद बाकी साइट्स का फुल फॉर्म आपने देख ही लिया। बाद बाकी इस समझौते में कितने देश शामिल हैं तो ये भी आपको ध्यान होना चाहिए। तो इस समझौते में एक सौ तिरासी देश शामिल हैं, ठीक है। तो ये सारे हो गए प्रमुख पर्यावरण संगठन। बाद बाकी मैं एक बार चेक कर लेता हूं कि कोई छूटा तो नहीं है। हाँ, एक जो संगठन है वो छूट गया है, तभी मैं कहूँ वो काफ़ी महत्वपूर्ण संगठन था, तो मैं आपको अभी बता देता हूँ उसके बारे में। ये है, लिख के बता देता हूँ, विश्व वन्यजीव कोष, ठीक है, जिसे कि आप world wild life for nature के नाम से भी जानते हैं, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ, ठीक है। तो इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इकसठ में, ठीक है। ये चीज पीपीटी में आ नहीं पाई, तभी मैं कहूँ एक संगठन मिस है, इसको अब अच्छे से देख लीजिए। विश्व वन्यजीव विश्व वन्य जीव कोष, जिसे कि शॉर्ट में डब्ल्यू डब्ल्यू एफ कहा जाता है, यानी कि world wild life fund for nature. तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकसठ में हुई थी और इसका कार्य क्या है, तो इसके कार्य की अगर हम लोग बात करें तो इसका कार्य है कि वन्य जीवों का जो वन्य जीवों की सुरक्षा और उनके आवासों की सुरक्षा। वन वन्य जीवों व उनके आवासों की सुरक्षा इस विश्व वन्य जीव कोष का प्रमुख कार्य है, ठीक है। और इसके बारे में अगर हम लोग अन्य तथ्यों की बात करें जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, तो इनको आप एक बार अच्छे से देख लीजिए। देखो, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि विश्व वन्यजीव कोष विश्व का सबसे बड़ा स्वतंत्र पर्यावरण संगठन है। तो मैं लिख देता हूं, यह है विश्व का सबसे बड़ा स्वतंत्र पर्यावरण संगठन है। बात बाकी आपने एक चीज देखी होगी कि जो विश्व वन्यजीव कोष है इसका जो लोगो है उसके संदर्भ में दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक तो ये पूछा जाता है कि उस लोगो में स्लोगन क्या है, ठीक है। तो विश्व वन्यजीव कोष का जो लोगो है उसमें जो स्लोगन है वो है फॉर ए लिविंग प्लेनेट, ठीक है। विश्व वन्यजीव कोष का स्लोगन क्या है? फॉर आ लिविंग प्लेनेट, ठीक है। बात बाकी इसके लोगों, इसके लोगों में जीव कौन सा छपा हुआ है उसके संदर्भ में भी खूब क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसमें छपा हुआ है जाइंट पांडा, ठीक है। तो स्लोगन क्या हो गया? स्लोगन हो गया फॉर आ लिविंग प्लेनेट, और विश्व वन्यजीव कोष का जो लोगो है उसमें जाइंट पांडा छपा हुआ है, ठीक है। बाद बाकी जो ये विश्व वन्यजीव कोष है ये रिपोर्ट भी दो तीन प्रकाशित करता है, तो उनके संदर्भ में भी समझ लीजिए। तो एक ये रिपोर्ट जारी करता है लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट, ठीक है, लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट, और दूसरी रिपोर्ट जारी करता है लिविंग प्लेनेट इंडेक्स, ठीक है। रिपोर्ट के साथ ये इसका इंडेक्स भी आता है, ठीक है। और तीसरी जो ये रिपोर्ट जारी करता है वो करता है इकोलॉजिकल फुटप्रिंट कैलकुलेशन, ठीक है। तो तीन चीजें विश्व वन्यजीव कोष के द्वारा जारी की जाती हैं, एक लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट, दूसरा लिविंग प्लेनेट इंडेक्स और तीसरा इकोलॉजिकल फुटप्रिंट कैलकुलेशन। इसको मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूं क्योंकि अभी तक तो चीजें आपके सामने थी, तो इसको अच्छे से समझिए। विश्व वन्यजीव कोष, इसको शॉर्ट में बोलते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू एफ, यानी कि वर्ल्ड वाइल्ड फंड फॉर क्या था, फंड फॉर नेचर। ठीक है, उसके बाद इसकी स्थापना की बात करें तो ये 1961 में इसकी स्थापना हुई थी। कार्य है वन्य जीवों व उनके आवासों की सुरक्षा। बाद बाकी यह विश्व का सबसे बड़ा स्वतंत्र पर्यावरण संगठन है। स्लोगन क्या है विश्व वन्यजीव कोष का? तो for a living planet. Logo क्या है? लोगो में इसके है जाइंट पांडा। तीन रिपोर्ट जारी करता है, living planet report, living planet index और इकोलॉजिकल फुटप्रिंट कैलकुलेशन। ठीक है, तो ये हो गए विश्व के सभी प्रमुख पर्यावरण संगठन। यहाँ से क्वेश्चन हर बार पर्यावरण के अंतर्गत पूछा जाता है। बाद बाकी आप लोग इसकी अगर pdf की मांग करेंगे तो pdf आपको टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगी और टेलीग्राम का जो लिंक है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दिया जाएगा। बाद बाकी अगर आप अभी तक किताबों से ही स्टडी कर रहे हैं तो यकीन मानिए पेपर निकालना बहुत मुश्किल हो जाएगा, इसीलिए आपको बेहतर नोट्स की ज़रूरत है। अगर आपने ऐसे नोट्स बना रखे हैं तो कोई बात नहीं, अगर नहीं है तो आप यहाँ Intelecto के प्लेटफॉर्म से UPPCS RO/ARO के लिए विशेष नोट्स मंगा सकते हैं। ठीक है, नंबर ये है 9368403908। इस पर आप कॉल या व्हाट्सएप करके नोट्स की पूरी जानकारी ले सकते हैं। pdf और हार्ड कॉपी दोनों फॉर्मेट में नोट्स उपलब्ध हैं। pdf आपको फ़ोन पर मिल जाएगी और हार्ड कॉपी आपके घर पहुंचा दी जाएगी। और ये पूरा एक कोर्स है, नोट्स के साथ आपको complete test series, current affairs, current affairs की टेस्ट सीरीज, सब कुछ इसमें दिया जाता है। तो ये पूरी जानकारी है, इसको आप वीडियो को थोड़ा सा पॉज करके देख सकते हैं। बाद बाकी इस टॉपिक को आप लोग बहुत अच्छी तरीके से देखिए और अगले टॉपिक में हम लोग फिर किसी एक ऐसे टॉपिक पर चर्चा करेंगे जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।